ओ ओमार देशेर माटी तुमार पोरे ठेकाई माथा यानि हे मेरे देश की माटी मैं तुमारे आगे अपना सर जुकाता हूं आज मुझे आप सब के बीच रूबरू आना था लेकिन मेरे नीजी कारणों के कारण मैं आप सब के बीच नहीं आ पाया हूँ इसके लिए मैं आपकी बंगाल की छमा चाहता हूँ बंगाल की पुन्य धर्ती को कोलकाता की एक्तिहासिक धर्ती को आज मेरे लिए नमन करने का अउसर है बंगाल के कणकण में आजहादी के आंदलून का इतिहां समाहित है जिस धर्ती से बंगे मात्रम का जैगोश हुआ वहाँ अभी बंगे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाई गई आज 30 दिसंबर की तारिक का भी इतिहास में अपना बहुत महत्व है 30 दिसंबर 1943 1943 उद्दिल ही नेताजी सुभास ने अन्दमान में तिरंगा फैरा कर भारत की आजहादी का बिगुल्फ हुका था इस गटना के 75 वर्ष होने पर साल 2018 में मैं अन्दमान गया था नेताजी के नाम पर एक वीप का नामकरण भी किया था और अब इस समय देश आजहादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है अमरित महुत्सव मना रहा है इसी अमरित महुत्सव में देश ने 475 वंदे भारत ट्रेन शुरू करने का संकल पर लिया था आज इसी में से एक हावडा न्यू जलपाई गुडी वंदे भारत ट्रेन यहाँ कोलकता से शुरू हुई है आज ही रेलवे और मेट्रो की कनेक्टिविटी से लेकवर काम हो रहा है इसमें से जोका तरालता मेट्रो रूट बनकर तयार हो गया है इसे शहर के लोगों की इज ओफ लिविंग और बढ़ेगी साथियों कुछ देर बाद ही मुझे गंगाजी की स्वच्चता और पीने के पानी से जुड़ी अनेक परियोजनाएं पस्चिम मंगाल को सौपने का आउसर मिलेगा नमामी गंगे मिशन के तहट पस्चिम मंगाल में सिवरेक के 25 से जादा प्रोजेक्ष को मंजूरी दी गई है इन में से 11 प्रोजेक्ट पहले ही पूरे हो चुके हैं और साथ प्रोजेक्ष आज पूरे हो रहे हैं आज देड़ हजार करोड की लागत से पांच नई परियोजनाओं पर काम भी शुनू हो रहा है इसमें जो प्रमूख है वो है आदी गंगा नदी का पनरुदार मुझे बताया गया है कि अभी आदी गंगा नदी की स्थिती दुर्भागे से बहुत थराब है इसमें जो कुड़ा कचरा गिरता है सीवर का गंदा पानी गिरता है उसकी सफाई के लिए 600 करोड रुपिय से अधिक का आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर तैयार किया जा रहा है हम लोग अक्सर व्यक्ति के जीवन में प्रिवेंटिव हेल्ट केर की बातों करते रहते हैं और हम कहते हैं कि दिन्चरिया वो होनी चाहिए कि बिमारी की नौबती ना आए ठीक इसी तरह नदी की गंदकी को साप करने के साथ ही केंद्र सरकार प्रिवेंशर पर भी बहुत जोड़ दे रही है और इस प्रिवेंशन का सबसे बड़ा और आधुनिक तरीका है जादा से जादा आधुनिक सिवेज ट्रिट्मेंट प्लांट आने वाले 10-15 साल बात की जरुलतों को ध्यान बेर रखने हुए देश में आज ही आधुनिक सिवेज ट्रिट्मेंट प्लांट लगवाए जा रहे हैं आज जादी के अमरित काल में हमें फॉर्वर्ड लुकिंग सोच और एप्रोच के साथ देश को आगे ले जाना है साथियो इस 21 सदी में भारत के तेज विकास के लिए भारतिय रेल्वे का भी तेज विकास भारतिय रेल्वे में तेज सुधार इस सारी बाते बहुत जरूरी हैं इसलिए आज केंदर सरकार भारतिय रेल्वे को आधुनिक बनाने के लिए रेलवे इंफ्रास्टेक्टर को अधुनिक बनाने के लिए रिकॉर्ड इंवेस्ट्मन कर रही है आज भारत में भारतिय रेलवे के काया कल्प का राश्ट्र ब्याब्य अभ्यान चल रहा है आज बन्दे भारत तेजस हमसबर जैसी आधुनिक ट्रेने देश में बन रही है आज विश्टा डोम कोचेज रेल यात्रियों को नए अनुभव करा रहे है आज सुरक्षीत आधुनिक कोचेज की संख्या में रिकॉर्ड बुर्दी हो रही है आज रेलवे स्टेशन को भी एरपोर्ड की तरह विक्षित किया जा रहा है न्यू जल्पाई गुड़ी स्टेशन भी इसी लिस्ट में शामिल है आज रेलवे लाइनों का दोहरी करन रेलवे लाइनों का बिजली करन जिस रप्तार से हो रहा है वो पहले कभी नहीं हुआ देश में जो इस्टरन और वेस्टरन डेडिकेटेट फ्रेट कुरिडोर बन रहे हैं वो लोजिस्टिक सेक्टर में क्रांतिकारी बडलाव लाने वाले हैं सुरक्षा हो, स्वच्छता हो, सामर्थ हो, सामंजश्य हो, समय की पाबंदी हो, सहुलियत हो भारतिय रेलवे आज एक नई पहचान बना दे की हम सब की कोशीश रंग ला रही हैं बीते आठ वर्षों में भारतिय रेलवे ने आधुगनिता की निव पर काम किया है अब आने अलगाए आठ वर्ष में हम भारतिय रेलवे को आधुगनिता की नई आत्रा पर निकलते हुए देखेंगे भारत जैसे युवा देश के लिए भारतिय रेलवी युवा अवतार लेने जा रहा है और इसमें निस्चित तोर पर 475 से जादा बंदे भारत ट्रेनों की बड़ी भूमिका होगी साथियों आजादी के बात के साथ दसकों में 20,000 रूट किलोमेटर रेल लाइन का बिज़िकरन हुआ वही 2014 में हमारी सरकार बनने के बार बिते 7-8 वरसों पहीं 32,000 रूट किलोमेटर से जादा रेल लाइन का बिज़िकरन हो चुका है यह हैं देश के काम करने की रप्तार, रेल लिवे के आदुनी करन की रप्तार और इस रप्तार को तेज करने के लिए है अब भारत में दुनिया के सबसे शक्तिशालिक बिजली के रेल इंजीनों का भी तेजी से निर्मान हो रहा है साथ क्यों, आज के भारत की स्पीड और स्केल का एक और प्रमान हमारा मेट्रो रेल सिस्टिम है कोलकता के लोग जानते हैं कि दसकों से मेट्रो रेल पब्लिक ट्रांस्पोर्ट का कितना बहतरीन माध्यम रही है 2014 से पहले तक देश में कूल मेट्रो नेट्वर्क 250 किलोमेटर से भी कम था और इसमें भी सबसे बड़ी हिस्सेदारी दिल्ली NCR की थी केंद्र सरकार ने इस स्थिति को भी बदलता है उसको बढ़ने का पुरा प्रयास किया है और बहुत तेजी से बढ़ला है बीते आठ वर्षों बें हमने मेट्रो का दो दर्दन से अधीक शहरों तक विस्तार किया है आज देश के अलग-लग शहरों बें लगबग 800 किलोमेटर ट्रेक पर मेट्रो चल रही है एक हजार किलोमेटर के नए मेट्रो रूट पर तेजी से काम चल रहा है जोका विविडी माग मेट्रो परियोजना इसी संकल्प का हिस्सा है साथियो पिछली सदी के भारत की दो और बड़ी चुनोतियां रही है जिनोंने देश के विकास पर बहुत नकारात्मक असर राला है एक चुनोति रही इंफ्रास्ट्रेक्टर के कारियों में विविन्न एजन्सियों में तालमेल की कमी और दूसरी चलोती रही ट्रांस्पोर्ट के विबिन साधनों में भी आपसी तालमेल का जीरो होना इसका नतिया ये हुआ कि सरकार के एक विभाग को पता ही नहीं होता था कि दूसरा विभाग कहां नया काम सुरू करने वाला है इसका खामिया जा देश के इमानदार टैक्सपेर को उठाना पड़ता था देश का इमानदार टैक्सपेर हमेशा से सरकारी पैसे की बरबादी से परियोजनाओं में देरी से ब्रस्टाचार से नफ़त करता है जब वो देखता है कि उसकी गाड़ी कमाई से दिये हुए टैक्स से गरीब का नहीं बल्कि किसी ब्रस्ताचारी का भला हो रहा है तो उसका खिन्द होना स्वाभाविक है पैसे की इसी बरबादी को रोकने के लिए विभागों में सरकारों में तानमेल को बढ़ाने के लिए पी-एम गति शक्ती नेशनल मास्टर प्लान लागू किया गया है अब चाहे विबिन्द राज्य सरकारे हो अलग-अलग सरकारी विभाग हो कंस्ट्रक्शन से जुड़ी एजन्सिया हो या इंडिस्ट्री के लोग हो सब एक ही प्लेटफॉर्म पर आ रहे हैं पी-एम गति शक्ती देश में ट्रांस्पोर्ट के अलग-अलग माध्यों मों को जोड़ने मल्ति मोडल कनेक्टिविटी के काम को भी गति दे रहा है आध देश में रिकॉर्ड तेजी से हाईवे बन रहे हैं एरपोर्ट बन रहे हैं वाटर्वे बन रहे हैं नए पोर्ट बन रहे हैं और इसमें भी सबसे बड़ी बात है कि इन्हें अब इस तरह तयार कीए हाईवे बहतर तरीके से रेलवे स्टेशनों से कनेक्ट हो रेलवे स्टेशन एरपोर्ट से कनेक्टिविक्ट हो लोगों को ट्रांस्पोर्टेशन के दोरां सिमलेस कनेक्टिविटी भी मिले साथियों 21 सदी में तेजी से आगे बढ़ने के लिए हमें देश के सामर्द का सही इस्तिमाल करना होगा मैं देश के लोगों को वाटर बेज का उधान भी देना चाहता एक समय था जब भारत में ब्यापमार, कारोबार और टूरिजम के लिए वाटर बेज का बड़े पहमारे पर इस्तिमाल होता था इसलिए इतने ही शहर नज्यों के किनारे बसे नज्यों के किनारे इतना उज्जों की विकास हुआ लेकिन इस सामर्त को पहले सेक्ड़ों वर्सों की गुलामी और प्रियाजादी के बाद की सरकारी उदाजिंता ने तबाह कर दिया अब भारत अपनी इस जलशक्ति वो बढ़ाने पर काम कर रहा है देश में सो से जादा वोटर बेट्श और विक्सिप किये जा रहे है भारत की नदियों में आदुनिक क्रूज चले प्यापार भी हो तूरिजम भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं केंद्र सरकार ने बंगला देश सरकार के सयोग से गंगा और बंब पुत्र नजियों के बीच बॉटर बेट लिंग स्थापित करने पर भी काम किया है मैं आज देश के लोगों को इससे जुड़ी भी एक जानकारी देना चाहता हूँ 13 जन्वरी 2023 को काशी से वाराणसी से एक कुरूज जा रहा है जो 32 किलोमेटर लंबे बॉटर वे से होते हुए बंगलादेश से होते हुए दिवरुगर तक पहुंचेगा ये पूरे विश्व में अपनी तरह का अभुत्वर्व कुरूज होगा ये भारत में बढ़ते कुरूज टूरिजम का भी प्रतिविम बनेगा मैं पस्चिम बंगाल के लोगों से भी आगरत करूँगा कि इसका जरूर लाब उठाए वैसे आज मैं एक और बात के लिए विशेश तोर पर बंगाल के लोगों को नमन करना चाहता हूँ बंगाल के लोगों में देश की मिट्टी के प्रति जो प्रेम रहा है उसका तो मैं हमेशा कायल रहा हूँ देश के विबिन हिस्सों को जानने के लिए देश के विबिन हिस्सों में ब्रमन के लिए बंगाल के लोगों में जो उत्सा होता है वो अध्वूत होता है बहुत से लोग पहला मोका मिलते ही किसी और देश में गुमने निकल जाते हैं लेकिन बंगाल के लोग हमेशा अपने देश को प्रात्विक्ता देते हैं बंगाल के लोग परियटन में भी नेशन फस्ट की भावना को लेकर चलते हैं और आज जब देश में connectivity बढ़ रही है, railway, highway, waterway, आधुनिक हो रहे हैं, तो इससे ease of travel भी उतना ही बढ़ रहा है, इसका बड़ा लाप बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है, साथियों, गुर्देव टेगोर्द्वार रचीत प्रसिद्ध पंक्तियां है, ओ ओमार देशेर माटी, तोमार पवरे ठेकाई माठा, यानि हे मेरे देश की माठी, मैं तुमारे आगे अपना सर जुकाता हूँ, आज हाजी के इसमरित काल में मात्तु भूमी को सरवपरी रखते हुए, हमें मिलकर काम करना है, आज पूरी दुनिया भारत को बहुत बरोसे देख रही है, इस बरोसे को बनाए रखने के लिए, हर भारतिये को पूरी शक्ति लगा देनी है, हमें हर दिन का उपयोग राष् निर्मान में करना है, देज सेवा के कारियों में हमें रुकना नहीं है, इनी सब्दों के साथ मैं इनेक परियोजनाओं के लिए, बंगाल को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ